मध्य प्रदेश के रीवा जिला अंतर्गत हनुमना नगर में भारतीय जनता पार्टी युवा मोर्चा मंडल अध्यक्ष अंकित मिश्रा के संयोजकत्व में विशाल तिरंगा जागरूकता यात्रा निकाली गई, जो नगर आराध्य भगवान श्री हनुमान जी के मंदिर से चलकर नगर के प्रमुख मार्गों से होते हुए श्री रघुनाथ प्रसाद महाविद्यालय एवं जनपद पंचायत के सामने से होते हुए मंगलम भवन पहुंचकर बड़ी सभा के रूप में परिणत हो गई, जहां कार्यक्रम के मुख्य अतिथि सांसद जनार्दन मिश्रा, विशिष्ट अतिथि राज्य मंत्री दर्जा प्राप्त मऊगंज विधायक प्रदीप पटेल समेत भाजपा संगठन के पदाधिकारी उपस्थित रहे। विंध्य में जनसंघ के संस्थापक तथा लोकतंत्र सेनानी वरिष्ठ भाजपा नेता सरयू प्रसाद वैद्य ने स्वयं खड़े होकर यात्रा में चल रहे मां भारती के पुत्रों के ऊपर पुष्प वर्षा की गई, तो वहीं सांसद रीवा जनार्दन मिश्रा तिरंगा यात्रा के बीच में तकरीबन 1 घंटे लेट से पहुंचे।
सीधी मोड़ से आपको मिर्जापुर रोड में कॉलेज तक चलना है, दाहिने मुड़ना है, बाएं नहीं जाएगी। फिर वहां से यात्रा प्रारंभ होकर के मंगलम भवन तक जाएगी। इसलिए आप सभी साथियों से आग्रह है, आप सब मिर्जापुर रोड की तरफ।
है कि इस रात में भी तिरंगा लहराया जा सकता है, लहराता रहेगा।
तिरंगा यात्रा के दौरान जन समर्थन कैसा मिल रहा है?
अभूतपूर्व है जन समर्थन, तो पूरा देश आज मोदी जी के इस आह्वान पर लहरा रहा है और हर आदमी चाह रहा है कि हम अपने घर में तिरंगा झंडा फहराएं।
धन्यवाद।
जन जागरण किया जा रहा है, लोग यात्रा निकाल रहे हैं। आज युवा मोर्चा भारतीय जनता पार्टी की तरफ से यात्रा निकाली गई। तमाम सभी संगठन, जैसा सांसद जी ने बताया कि सब लोग अपील कर रहे हैं, माननीय प्रधानमंत्री मोदी जी की अपील पर सब लोगों ने ये जागरूकता फैलाना। और दूसरा, वृक्षारोपण को लेकर के अंकुर कार्यक्रम अभियान पूरे देश भर में चलाया जा रहा, प्रदेश भर में। माननीय मुख्यमंत्री जी प्रतिदिन वृक्ष लगाने का अभियान लिए हैं, संकल्प लिए हैं, और उसको लेकर कर रहे हैं। आज भी हमारा वृक्षारोपण का कार्यक्रम है, जहाँ लगाया तो मैंने पता किया वहाँ चल रहे हैं। और ये भी हर घर तिरंगा लगे और 13 तारीख से लेकर 15 तारीख तक लोग अपने घरों में तिरंगा लगाएं और आज़ादी के अमृत महोत्सव 75 वर्ष पूरे होने पर उनको याद करें जिन लोगों ने इस देश को स्वतंत्रता दिलाने में अपना सहयोग किया है, जेल गए हैं, प्राणों की बाजी लगाई, उनको सबको याद करते हुए तिरंगा को लहराना।
जनता पार्टी के केंद्रीय नेतृत्व के निर्देशानुसार मध्य प्रदेश में भी हमारे यशस्वी प्रदेश अध्यक्ष माननीय विष्णुदत्त शर्मा जी एवं युवा मोर्चा के प्रदेश अध्यक्ष माननीय वैभव पवार जी, हमारे जिले के लोकप्रिय सांसद माननीय जनार्दन मिश्रा जी एवं जिला अध्यक्ष डॉक्टर अजय सिंह जी एवं हमारे सभी जनप्रतिनिधियों के निर्देशानुसार पूरे जिले में भारतीय जनता युवा मोर्चा जिले के प्रत्येक 26 मंडलों में इस प्रकार की तिरंगा यात्रा निकालने का लक्ष्य लिया है और उस यात्रा का प्रारंभ आज हम हनुमना मंडल से किए हैं और अभी अन्य मंडलों में भी यात्रा प्रारंभ है और प्रत्येक मंडलों में हम तिरंगा यात्रा, प्रभात फेरी और अन्य इस प्रकार के जन जागरण अभियान के माध्यम से समाज के अंदर एक जन जागरण करेंगे कि हमारे देश के राष्ट्रीय प्रतीक हमारे तिरंगा को प्रत्येक घर में फहराया जाए। इस आज़ादी के अमृत महोत्सव में यह पुनीत कार्य यदि हम करने में सफल होंगे तो निश्चित तौर पर हमारे देश को आज़ादी दिलाने के लिए जो भी हमारे पूर्वजों ने आहुति दी है उनको यह सच्ची श्रद्धांजलि होगी।
देश के यशस्वी प्रधानमंत्री माननीय नरेंद्र मोदी जी के आह्वान पर आज हम आज़ादी का अमृत महोत्सव कार्यक्रम के तहत हर घर तिरंगा अभियान के माध्यम से हनुमना में माननीय भारतीय जनता युवा मोर्चा के प्रदेश अध्यक्ष माननीय वैभव पवार जी के आह्वान पर माननीय युवा मोर्चा के यशस्वी जिला अध्यक्ष विकास मिश्रा जी के निर्देशानुसार हम भाजपा युवा मोर्चा के समस्त कार्यकर्तागण सम्मिलित होकर हनुमना भारतीय जनता पार्टी के यशस्वी मंडल अध्यक्ष श्री सुनील शुक्ला जी के नेतृत्व में आज तिरंगा यात्रा बाइक रैली का कार्यक्रम किए हैं। और हमारा उद्देश्य जन जागरण है कि नगर में जो ये यात्रा घूमी है, हर जगह हर रास्ते से गुजरी है, तो हम सबका उद्देश्य यही था कि जन जागरण के माध्यम से हम सब बड़े धूमधाम से आज़ादी का अमृत महोत्सव मनाएं। तिरंगा यात्रा में लगभग 200 से पार मोटरसाइकिल थी और पैदल भी बहुत ऐसे युवा मोर्चा के कार्यकर्ता, मंडल के पदाधिकारीगण और जिला के नेतृत्व पैदल भी चल रहे थे।
कहाँ से कहाँ तक निकाली गई?
ये यात्रा बड़े हनुमान जी मंदिर, हम सबके आराध्य हनुमान जी महाराज के मंदिर से प्रारंभ होकर पुराने थाना तक आई, जहां से हनुमना कॉलेज तक गई, नए थाना तक गई, वहां से फिर वापस होकर हनुमना नगर के बीचों बीच आकर मंगलम भवन में समाप्त हुई है।
हनुमना नगर के लोगों का समर्थन कैसा?
पूर्ण समर्थन था। नगर में जगह जगह पर पुष्प वर्षा की गई। युवा मोर्चा के कार्यकर्ताओं के प्रति इतना स्नेह और ममत्व की जो भावना थी नगरवासियों की, उन्होंने जगह जगह पुष्प वर्षा करके हम सब लोगों का जो आत्मविश्वास बढ़ाया, मनोबल बढ़ाया है, मैं उसके लिए संपूर्ण नगरवासियों को सादर प्रणाम करता हूँ, धन्यवाद अर्पित करता हूँ।